हाय गर्मी। क्या आप भी गर्मियों में पैक की जगह बाल्टी में बर्फ डालते हैं या Tanning से बचने के लिए छपरी स्लीव्स पहनते हैं और तो और खुद की जगह कूलर को पतलून पहनाते हैं या नींबू पानी की जगह थोपड़े पे नींबू निचोड़ते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए। जब गर्मी आती है तो क्या होता है, ओए थोड़ी बर्फ डालना, ए two more ice please. Icing सिर्फ आपके टेस्टोस्टेरोन लेवल्स एंड एक्टिवनेस के अलावा आपकी स्किन को बहुत बेटर कर सकता है, क्योंकि जब आप थ्रेडिंग या बियर्ड सेट कराते हो तो उसके पोर्स को क्लोज करेगा। अगर आइस के नीचे पफीनेस हो जाती है तो उसको रिड्यूस करता है, और कभी इरिटेशन है, कोई स्वेलिंग है, उसको सूट डाउन करेगा, और कभी Sun burn हो जाता है बहुत गर्मी से तो उसको भी हेल्प करता है। तो सही तो है, बर्फ से काम चल तो रहा है, लेकिन हाँ अगर आपने नब्बे रुपए इन्वेस्ट करे तो आपके icing के बेनिफिट्स टेन टाइम्स हो जाएंगे। बोलने का मतलब इसमें aloe vera, rose water, vitamin C की ड्रॉप्स, क्यूक्यूम्बर के बेनिफिट्स ले सकते हैं। मतलब आपने कोई भी सुपर फूड डाले आपकी प्रॉब्लम या आपके स्किन टाइप के हिसाब से। Dark Spot है तो आपने ये डाला, आई के अंडर थोड़ा सा डार्कनेस है तो ये डाला, Acne है तो आपने ये डाला, मतलब हर स्किन टाइप के और हर प्रॉब्लम के लिए it's a very good gadget. अब गर्मियों में फेस पे इतना चिपचिप, इतना पसीना, फेस कभी कभी ऐसे लगने लगता है कि फ्राइड मोमोज के नीचे आपने टिश्यू पेपर दे दिया हो। और लड़कों के पास क्या सोल्यूशन है, वो छोटा अपना फेस वॉश कैरी करो, लेकिन उससे क्या होता है आधे टाइम बाल गीले हो जाते हैं और कभी कभी दाढ़ी इतनी रफ हो जाती है। और उसके बाद एक मॉइस्चराइजर भी कैरी करो, जो लौंडे इतनी झंझट पे पड़ते ही नहीं। दूसरा ऑप्शन आता है वेट वाइप्स, जिसमें अल्कोहल और पैराबन होता है, अगर आप ध्यान से पढ़े तो, और उसको हाथ लगाएंगे तो वो हल्का सा गीला गीला ग्रीजी होता है। क्यों? उसमें से बहुत खुशबू आती है, वो लिक्विड केमिकल रहता है एंड वो एकदम से फ्रेशनेस तो देता है, लेकिन वो आपकी स्किन को इरिटेट कर सकता है। Acne है तो उसको एग्रीवेट कर सकता है, पोर्स को ब्लॉक कर सकता है। अगर मैं बोलूँ हमारा नेक्स्ट गैजेट, उसमें सारे केमिकल्स हटा दो और सेम वेट वाइप्स के अंदर आप एलोवेरा, विटामिन ई और क्यूक्यूम्बर डाल दो, और वो भी सस्ते में डर्ट रिमूव करेगा और इंस्टेंट फ्रेशनेस। 75 टू 80 परसेंट बहुत मेजॉरिटी पॉपुलेशन ऑफ इंडिया अभी भी टू व्हीलर यूज करती है। एंड गर्मियों में क्या उनका एक ही लौता प्रोटेक्शन रहता है धूप से, वो सन स्लीव्स पहनते हैं, ये वो टैटू वाली छपरी स्लीव्स। और उसके बाद भी कंप्लेन करी जाती है कि भैया Tanning होगी, और उसका रीजन सुनिए हमारी डॉक्टर की जुबानी।
कहीं फैंसी जगह पे हम देख लेते हैं कि स्लीव्स मिल रही हैं, हम ले लेते हैं, बट हम ये नहीं चेक करते कि उसका UPF है या नहीं है। तो हमें जैसे यूवी प्रोटेक्टेड जो स्लीव्स होती हैं वो यूज़ करनी चाहिए।
अब हमने ये तो समझ लिया, चाहे आप फुल स्लीव्स पहने चाहे आप छपरी स्लीव्स पहने, Tanning के चांसेस तब भी रहते हैं, क्योंकि यूवीए एंड यूवीबी ये दोनों रेडिएशंस को एक नॉर्मल फैब्रिक अच्छी तरह नहीं रोक पाता। इसीलिए हमारा नेक्स्ट गैजेट आता है जो है सिर्फ सौ रुपए का, आपकी UPF प्रोटेक्शन 50 वाली आपकी स्लीव्स। वो क्या होता है, अल्ट्रा वायलेट प्रोटेक्शन फैक्टर जो 98% तक सनरेज को ब्लॉक करता है एंड Tanning के चांसेस कम। अब हम बिना टेंशन के जाएंगे, जो ब्रीदेबल भी है, बाहर निकल के हाय गर्मी। याद है वो उन्नीस सौ रुपए का एक माइक्रो फाइबर कपड़ा एप्पल का वायरल हुआ था बड़ा, क्यों? क्योंकि वो जल्दी सफाई करता है, अच्छी सफाई करता है, और हर कैटेगरी में कपड़ों की ये माइक्रो फाइबर बड़ा पॉपुलर हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि एक स्पॉन्ज की तरह वो पानी जल्दी से एब्जॉर्ब करता है और उसको जब हम रब करते हैं तो स्टेटिक इलेक्ट्रिसिटी, मतलब आपका कोई भी गंद हो, डर्ट हो, उसको एकदम से खींच लेता है। आपका स्किन और आपके बाल सबसे ज्यादा फ्रेश कब होते हैं? जब आप नहा के आते हो, और सबसे ज्यादा सेंसिटिव जब आप वर्कआउट कर रहे होते हो, एंड दोनों टाइम आपके फेस पे टावल या एक हैंकी ज़रूर लगता है। And 35 to 40 percent chances आपके स्किन एलर्जी के, स्कैल्प एलर्जी के बढ़ते हैं because of unhygienic towels और हैंकी। सो कोई भी गीला फैब्रिक 10 टाइम ज़्यादा अनहाइजीनिक है एक नॉर्मल ड्राई फैब्रिक से। इसीलिए जब हम टाल की बात करते हैं जो ऑलरेडी जल्दी नहीं सूखता, उस पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन के हम गंद पहुँचते हैं, उससे ये चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। It's a very bad combination, गीला and towel like Maggi and ketchup. क्योंकि गर्मियों का मतलब है स्वेट सीजन, इसीलिए हमारा नेक्स्ट गैजेट है Micro fiber towel, जो डेढ़ सौ से तीन सौ रुपए की रेंज में आता है अलग अलग साइजेस के अंदर। चाहे आप डीकैथलॉन से ले, चाहे आप ऑनलाइन इसको खरीदे, जो पांच टाइम जल्दी एब्जॉर्ब होता है, क्लीन रहता है एंड बहुत अच्छी चॉइस है आपकी स्किन एंड हेयर के लिए। अगला गैजेट थोड़ा वियर्ड है लेकिन बहुत ही कमाल का है। आपको इंपॉर्टेंस पता है स्लीप की कितनी है, आपकी आंखों के लिए, बालों के लिए, फेस के लिए, पेट के लिए, मूड के लिए। Sleep is overall very important. And गर्मियों में क्या होता है, सोते सोते कभी पसीना आ जाता है और कभी कभी मैं तकिया पलटता था, वो ठंडी वाली साइड मिल जाए और मेरे को लगता था सिर्फ मैं ही करता हूँ, लेकिन बाद में पता चला ये लोग तो बहुत कर रहे हैं। एंड उसी के लिए तीन सौ रुपये का गैजेट आता है जिसका नाम है चिलो। हल्का सा सॉफ्ट एक पिलो रहता है, बिल्कुल ठंडा, इतना ज़्यादा भी ठंडा नहीं रहता कि आपकी स्लीप को डिस्टर्ब करे। और साथ साथ चाहे शीट के अंदर डालिए, पिलो के अंदर डालिए, कभी कभी गर्मियों में जूतों से पैर इरिटेट हो जाते हैं, उस पर रिलैक्स करिए या अंडर your heated laptop. अब गर्मियों में कुछ भी कर लो, बाहर निकलते ही थोड़ी देर में फेस का कबाड़ा हो जाता है। एंड सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या आती है समर्स में, which is tanning. And recently लोगों ने धीरे धीरे इंपॉर्टेंस समझी है Sunscreen की, लेकिन Sunscreen लगाने के बाद भी होती है Tanning. अब Sunscreen की जो लेयर है, हल्का पसीना आती है, वो लेयर उतर जाती है, तो आपको रीअप्लाई करना है। 95% ऑफ द बॉयज वो कैरी नहीं करते अपने साथ। उसका बेस्ट सोल्यूशन क्या है, ये छोटे से जार जो लीक प्रूफ है और साथ साथ क्या उसमें ज़्यादा डलती भी नहीं है, तो आप रीअप्लाई भी करेंगे, Tanning से भी बचेंगे और वो वेस्ट भी नहीं हो। अब द रियल क्वेश्चन इज, अच्छी Sunscreen है कौन सी समर्स के लिए? सबसे पहला क्या, उसमें नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हो कि वो तपती गर्मी में आपकी स्किन को कूल डाउन करे। दूसरा क्या, उसका टेक्सचर लाइट हो कि लगाती एब्जॉर्ब हो जाए और ज़्यादा चिपचिप ना करे। तीसरा क्या, आपका जो बाकी Sunscreen करती है ना, वो फेस पे ऐसा लगता है सफेद चूना लगा लिया, व्हाइट कास्ट छोड़ती है, वो ना छोड़े। सो, मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से best Sunscreen है Chandanam Sunscreen बाय Ayuga, क्योंकि उसके अंदर ये तीनों प्रॉपर्टीज है, साथ में कोई केमिकल्स नहीं है एंड उसका बेस है Chandan. एंड Chandan सबको पता है उसके अंदर कूलिंग प्रॉपर्टीज होती है एंड साथ साथ फेस को फ्रेश रखेगा। विद that उसके अंदर टर्मरिक है जो ब्राइटनिंग इफेक्ट देता है। एंड बेस्ट टाइम क्या है Sunscreen लगाने का, जब भी आप नहा के आए या फेस वॉश करें, स्किन को मॉइस्चराइज करें, एकदम फाइनल लेयर लगती है, पाँच से दस मिनट देना है आपको एब्जॉर्व कर पाए एंड वो अच्छे से वर्क करे एंड then go out. हम बहुत बार अच्छे रेस्टोरेंट या कैफेज में जाते हैं तो हमें साइड में detox water सर्व होता है, मतलब जिसके अंदर कभी लीव्स, कभी लेमन, कभी फ्रूट्स देखते हैं। आपके नॉर्मल पानी के जो बेनिफिट्स होते हैं उसके साथ साथ एक्स्ट्रा विटामिन एंड मिनरल्स भी रहते हैं। देखो सबको पता है पानी ज्यादा पीना चाहिए, उसके बहुत बेनिफिट्स है, लेकिन कभी कभी वो बोरिंग और प्लेन हो जाता है और ज्यादा नहीं पिया जाता। इसीलिए हमारा नेक्स्ट गैजेट आता है फ्रूट इन्फ्यूजर बॉटल्स। बीच में आपको भी फ्रूट डालिए, हर्ब डालिए, लीव डालिए और detox water अलग अलग क्रिएट करिए। मान लीजिए बॉडी हीट ज्यादा है तो आपने क्यूक्यूम्बर और काला नमक डाल दिया। अगर आपको पेट अच्छा रखना है तो आपने जिंजर डाल दिया, टेस्ट चाहिए तो वाटरमेलन मिंट डाल दिया। इसी तरीके से आपकी ब्यूटी भी और साथ साथ टेस्ट भी। जब गर्मियों की बात करते हैं, जूते पहनना बहुत मुश्किल हो जाता है और जब चप्पलों की बात आती है तो दिमाग में आती है ये, जिसको आप सिर्फ कमोड तक सीमित रखें। सबसे पहले जो आपको अवॉइड करनी है, ज्यादा प्रिंटेड, ज्यादा कलरफुल या ज्यादा फंकी स्लीपर्स। नंबर वन ट्रेंड किसका है? आपके बकल स्लीपर्स का, जो बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है एंड साथ साथ दैट इज सो स्टाइलिश कि आप इसको मॉल में, मूवी में, डेट तक भी पहन के जा सकते हैं। बट आपको इसको पहनना कि इनके साथ अच्छा लगता है, जैसे चीनोज हो गए, आपके जॉगर्स हो गए, विद your relaxed denims. दूसरे आते हैं चंकी स्लीपर्स। नाम से आपको पता लग रहा है चंकी का मतलब होता है ब्रॉड एंड थिक, एंड ये थोड़े कर्वी रहते हैं, इनको सिर्फ सॉलिड्स में ही प्रेफर करें, कुछ फंकी नहीं। एंड हमेशा याद रखना है इसका एक रूल, कोई भी आप स्लीपर्स के साथ कुछ आउटफिट बनाएं तो ऊपर हमेशा कोई ओवर साइज हो गया, बेसिक टी शर्ट्स होगी या कैजुअल आउटफिट ही रहे। थर्ड हमारे जो सालों से चलते आ रहे हैं हमारे स्टैंडर्ड फ्लिप फ्लॉप्स, जो सिंगल एंड डुअल कलर दोनों में अच्छे लगते हैं। But the only thing you have to take care is इसका साइज लोग बहुत गलत पहनते हैं। परफेक्ट साइज रहता है आपका आधा inch front, back and side में गैप रहे। अब सबको पता है कि समर्स के लिए बहुत अच्छी एक्सेसरी है कैप। आगे पहनी तो सन प्रोटेक्शन, पीछे पहनी तो एस्थेटिक का। अब कौन सी कैप हर फेस शेप के लिए अच्छा है? सबसे पहले आपको अवॉइड क्या करनी है, फ्लैट कैप्स। ऊपर अगर ज्यादा वॉल्यूम नहीं होगा तो आपको ओवरऑल एक हेड को अजीब शेप देगा एंड आपका फेस थोड़ा मोटा दिखेगा। बेस्ट आर फंकी और छपरी नहीं, प्लेन स्नैप बैक्स। अच्छी प्लेन स्नैप बैक डेढ़ सौ से दो सौ की स्टार्ट हो जाएगी आपकी। और उसको सिलेक्ट कैसे करें, जब भी आप खरीदते हैं उसके अंदर एक शीट पैडिंग जरूर हो जो आपको एक हाइट देती है तीन से चार इंच की, और साथ साथ उसका जो ब्रिज होता है हल्का सा कर्व ही हो। ये दोनों का कॉम्बिनेशन हर फेस शेप पे सूट कराता है। अब ऑलराउंडर स्नैपबैक कौन सी हुई? नॉन एडजस्टेबल वाली? नहीं नहीं, जिसके पीछे कोई बेल्ट या बटन रहते हैं जिससे आराम से वो बड़ी छोटी हो जाती है, जिससे आपके बाल ना खींचे, सो वो हेल्दी भी रहे बाल एंड स्टाइलिश। अब बंडाना सिर्फ सल्लू भाई एस आर के और सैफू भाई नहीं पहनते, एक बहुत अच्छी समर एक्सेसरी भी है। आपका बाल सेट करने का मन नहीं है, प्रोडक्ट लगाने का मन नहीं है, तो आपने बंडाना पहना और ऊपर मैसी रखती है। सर नहीं धोया एक दो दिन से फ्लेक्स आपके माथे पे ना लगे तो बंडाना हेल्प करता है, तेल ज़्यादा माथे पे ना लगे तो बंडाना हेल्प करता है, फेस पैक बालों पे ना लगे तो बंडाना हेल्प करता है। अगर पसीना है तो बैंड की तरह, पॉल्यूशन है तो डाकू स्टाइल की तरह, प्रोटेक्शन चाहिए तो हेलमेट के अंदर, और साथ साथ इंटरनेशनल स्ट्रीट स्टाइल में भी। सो गाइस ये थे वो Summer gadgets जो स्टाइलिश हैं, सस्ते हैं और आपकी ब्यूटी को भी मेंटेन करके रखेंगे। और जो मैंने Sunscreen के बारे में बताया था उसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। You can also buy that on Ayuga dot in using the code formal twenty twenty three आपको ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा। That is also available on Amazon, Flipkart and Nykaa. अगर आपको वीडियो में मजा आया दोस्तों तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलना। अगर आप सब्सक्राइबर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें।